जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं प्रश्नावली सेवन के ए का part-4। यदि आपने part 1, part 2 and part 3 नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। यदि आप यहां से नहीं देख रहे हो तो चैनल के प्लेलिस्ट में चला जाइए, वहां पर आपको class 9th की सारी वीडियो मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मैं आपको बताने वाला हूं प्रश्नावली सेवन के ए के part-4 में क्वेश्चन नंबर 14 से। ठीक है दोस्तों, तो बने रहिए मेरे साथ। दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अभी मत करिएगा, पहले आप वीडियो को देखिए, वीडियो अच्छा लगे तब करिएगा। ठीक है दोस्तों, यदि आप कर दिए हैं तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए मैं क्वेश्चन नंबर 14 को पढ़ रहा हूं, देखता हूं इसमें क्या बोला है। तो इसमें बोला है ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है। समद्विबाहु त्रिभुज है, कंसेप्ट को समझिएगा, जिसमें ए बी बराबर ए सी है, भुजा बी ए बिंदु डी तक इस प्रकार बढ़ाई गई है कि ए डी बराबर ए बी है। देखिए आकृति दर्शाइए कि कोण बी सी डी एक समकोण है। आपको इसमें क्या करना है, प्रूव्ड करना है कि कोण बी सी डी एक समकोण त्रिभुज है। अब कैसे प्रूव्ड होगा ये मैं आपको बताऊंगा एकदम सिंपल से भाषा में। ठीक है, तो बने रहिएगा दोस्तों। करते क्या है, पहला काम आपका होगा कि आप आकृति को बना लीजिए। ठीक है, तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे आकृति को बना देता हूँ। आकृति आपकी कुछ इस प्रकार से दी गई है यहाँ पे, तो आकृति को पहले हम बना लेते हैं, उसके बाद आपको हम समझाते हैं कैसे क्या इसमें करना है, कैसे क्या नहीं करना है। ठीक है, तो दोस्तों ऐसे आप खींच लीजिए इसको। ठीक है, यहां से इसको मिला दीजिए। अब ये समद्विबाहु त्रिभुज की बात क्या है, यानी ये जो दोनों त्रिभुज हैं ये क्या है, समान है। ठीक है, समद्विबाहु मतलब दो समान भागों में इसको विभाजित किया है। और ये तीनों भुजाएं जो हैं ये आपस में क्या हैं, बराबर हैं। यहाँ पे देखिए डैश करके दिया है, यानी जो तीनों भुजाएं यहाँ पे दिख रही हैं ये आपको क्या दिख रही हैं, बराबर दिख रही हैं। तो इसके भुजाओं को मान दीजिए, जो दिया है उसको लिख दीजिए। तो यहाँ पे आपका दिया गया है क्या, ए, यहाँ पे दिया गया है बी और यहाँ पे दिया गया है सी, ये है आपका डी। ठीक है, तो आकृति कुछ इस प्रकार से दी गई थी, मैंने यहाँ पे बना दिया है। अब क्या करते हैं, चलिए अब जो दिया है उसको लिख लेते हैं, उसके बाद हम आपका क्या करते हैं, क्वेश्चन को प्रूव्ड कराते हैं। ठीक है दोस्तों, एकदम सिंपल से तरीके से प्रूव्ड कराएंगे दोस्तों, तो बने रहिए मेरे साथ। देखते हैं अब क्या किया है, पहले जो दिया है उसको लिख लीजिए। तो मैं वही काम करता हूँ, जो दिया है उसको लिख लेता हूँ। ठीक है, आप लिखना चाहो तो यहाँ पहले आप लिख दिया करिए, दिया है। अब क्या क्या दिया है, चलिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ। दिया यह है ए बी बराबर ए सी दिया है, ये क्वेश्चन में दिया है। देखिए ए बी बराबर, देखिए ये जो भुजा है ए बी और ये ए सी, ये आपस में क्या है, एक दूसरे के बराबर है, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं ए बी बराबर क्या दोस्तों, ए सी, ठीक है। ए बी बराबर यहाँ पे क्या दिया है, ए सी, ओके। अब क्या करेंगे, भुजा बी ए बिंदु डी पर इस प्रकार बढ़ाई गई है कि ए डी बराबर ए बी है। अब देखिए ये जो ए डी भुजा है वह किसके बराबर है, ए बी के बराबर है, क्योंकि यह समद्विभाजित करता है तो जाहिर सी बात है कि इसको मध्य से विभाजित जब करेगा तो ए डी और ए बी आपस में क्या निकलेंगे, बराबर निकलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये लिख सकते हैं क्या, जो दिया ए डी बराबर आपका यहाँ पे दिया गया है ए डी बराबर ए बी, समझ में आ रहा है ना दोस्तों, यहाँ पे दिया है ए डी बराबर ए बी, इतना क्लियर हो गया, ये आपका इतना दिया गया था। अब चलिए इसमें दो त्रिभुज बन रहा है, पहला क्या बन रहा है ए बी सी, ठीक है, और दूसरा क्या बन रहा है ए डी सी। ये आपके दो त्रिभुज यहाँ पे बन रहा है ना, तो इन्हीं दोनों त्रिभुजों को लेके चलना है और आपको प्रूव्ड करना है ये जो आपका बी सी डी कोण है यह क्या है, समकोण है। अब कैसे प्रूव्ड होगा, तो पहले हम दोनों त्रिभुजों से ए बी सी और ए डी सी को लेकर हम यहां से क्या निकालते हैं, दो समीकरण निकालते हैं, ठीक है। तो पहले ले लीजिए आप क्या, ए बी सी को, ठीक है। तो चलिए यहां पे मैं लिखता हूं दोस्तों कि त्रिभुज ए बी सी में, तो लिखिए त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है। तो यहाँ लिखिए त्रिभुज ए बी सी में, तो लिखेंगे तो यहाँ से देखिए आपको ये भी पता होना चाहिए कि जब सम्मुख कोण बराबर होते तो उनकी भुजा बराबर होती है, तो यानी यहाँ पे कोणों को पहले क्या करिए, बराबर करिए, तभी तो भुजाएं बराबर हैं, तो यानी कोण भी तो बराबर होंगे। तो ऐसा काम करते हैं हम कि यहाँ से पहले कोण को बराबर करते हैं। जैसे देखिए अगर हम ले लें यहाँ से ए सी बी, लिखिए यहाँ पे कोण ए सी बी, जब और क्या, जब ए सी बी लिए तो बराबर, फिर ए बी सी ले लीजिए यहाँ से, फिर लिखिए कोण ए बी सी, ठीक है, जिसको आप समीकरण कर दीजिए क्या, फर्स्ट। अब देखिए ये जो मैंने त्रिभुज लिया ए बी सी लिया, तो इनके जो कोण आए वो क्या आए, बराबर आए। जब कोण बराबर होते हैं तो इनकी सम्मुख भुजा भी क्या होती है, बराबर होती है। यानी हम लिख सकते हैं क्या, ए डी बराबर क्या लिख सकते हो दोस्तों, ए बी, ठीक है, ए डी बराबर ए बी, और ये आपका दिया भी गया है पहले से ही क्वेश्चन में, क्लियर हो गया ना। अब दूसरा त्रिभुज, अब अगर अगला भुजा निकालना चाहें, जैसे देखिए हमने यहाँ ए डी बराबर क्या कर दिया, ए बी कर दिया, तो ये तो आपका पहले से ही दिया गया था। अगर आप ये भी देखना चाहें तो जो ये ए डी भुजा है ये भी किसके बराबर हो जाएगा, ए सी के बराबर हो जाएगा। यहां से देखिए आपस में सभी बराबर हैं, तो अगर देखिए ए बी के बराबर ए सी है तो ए बी के जगह हम ए सी भी रख सकते हैं। तो ये सब आगे लिखने की जरूरत नहीं, आपका वहाँ पे कंसेप्ट हम समझा देंगे, अगर ऐसा इसका यूज होगा तो हम इसको बता देंगे बीच में, नहीं होगा तो आप समझते चलिए, ठीक है।
तो मैंने किस त्रिभुज को लिया, ए बी सी में। अब आप किस त्रिभुज को लोगे, ए डी सी में। तो यहां लिखिए त्रिभुज ए डी सी में, ठीक है दोस्तों। अब चलिए ए डी सी में हम इसको हल करते हैं। अब क्या करोगे दोस्तों, तो यहां से भी तो कोण बराबर निकलेगा, तो कोण क्या निकलेगा, ए सी डी। तो यहां लिखिए कोण ए सी डी जो होगा वह बराबर होगा कोण किसके, ए डी सी के। तो लिखिए यहाँ पे ए डी सी के, ये आपका हो जाएगा इक्वेशन नंबर सेकंड, ठीक है। समीकरण फर्स्ट और समीकरण यहां से हमें क्या मिल गया, सेकंड मिल गया। अब देखिए, अब समीकरण फर्स्ट और सेकंड मिल गया तो अब क्या करते हैं, इन्हीं दोनों समीकरणों को हम लेकर हल कर लेते हैं, ठीक है। अगर अब हम इसको लेकर हल करेंगे, देखिए इसमें भुजा क्या बराबर निकलेगा, मैंने जब कोण ए सी डी लिया, ए सी डी, और फिर बराबर कोण क्या निकला, ए डी सी। तो इसमें भी आपको पता होना चाहिए समान भुजाओं के जो सम्मुख कोण होते हैं वो आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। यानी हमारा यहाँ पे ए डी बराबर क्या निकल जाएगा, ए सी निकल जाएगा। आप लिखना चाहो तो यहाँ लिख दो ए डी बराबर क्या, ए सी भुजा में, ठीक है, क्लियर हो गया। अब क्या करते हैं, समीकरण फर्स्ट व सेकंड को हम यहाँ पे जोड़ देते हैं, क्योंकि हमें प्रूव्ड करना है क्या, जो ये कोण बी सी डी है ये कितने अंश का है दोस्तों, नब्बे अंश का, ये हमें प्रूव्ड करना है। तो कैसे प्रूव करते हैं, हम क्या करते हैं, समीकरण फर्स्ट व सेकंड को जोड़ देते हैं। तो चलिए लिखते हैं यहाँ पे समीकरण फर्स्ट व सेकंड से, ठीक है, समीकरण फर्स्ट व सेकंड से, क्लियर हो जाएगा दोस्तों। तो चलिए समीकरण फर्स्ट और सेकंड को हम लेकर हल करते हैं। तो समीकरण फर्स्ट, समीकरण फर्स्ट को तो बाईं तरफ क्या है, कोण ए सी बी, बाईं तरफ के भाग को बाईं तरफ में जोड़िए, दाहिने तरफ को दाहिने तरफ तो जोड़िए, ठीक है। तो देखिए कोण ए सी बी, तो यहाँ लिखिए कोण ए सी बी प्लस फिर क्या लिखोगे, कोण ए सी डी, तो यहाँ लिखिए कोण ए सी डी। अब दाहिने तरफ जोड़िए, दाहिने तरफ क्या है दोस्तों, कोण ए बी सी प्लस फिर क्या होगा, कोण ए डी सी। देखिए बाएं तरफ पक्ष को बाएं तरफ मैंने जोड़ा, दाएं पक्ष को दाहिने तरफ जोड़ा मैं, ठीक है। अब इनको जोड़ेंगे तो देखिए अभी देखिए हमारा कोण क्या मिला, A B C, A B C, फिर मिला A D C, A D C, एक कोण आपका अभी नहीं मिला है, वो क्या, बी सी डी। तो ऐसा काम करिए दोनों पक्षों में आप क्या करिए, बी सी डी को जोड़ दीजिए, या अभी इसको आप हल करेंगे। देखिए ए सी बी, ए सी बी और A C D, A C A C D, ये दोनों मिलकर क्या बनेंगे, बी सी डी। इन दोनों को जोड़ोगे तो कोण क्या बनेगा, बी सी डी, और बी सी डी बराबर क्या हो जाएगा, कोण ए बी सी प्लस कोण ए डी सी। समझ में आ रहा ना। अब क्या करेंगे दोस्तों, देखिए हमें प्रूव्ड करना है 90 अंश। अब 90 अंश प्रूव्ड कैसे होगा, ध्यान दीजिए। यहाँ पे कोण A B C, A B C दिया है, फिर A D C, A D C है, एक कोण बच रहा है क्या, बी सी डी, यही बच रहा है ना, यही बच रहा है ना। तो करिए क्या, दोनों पक्षों में कोण बी सी डी जोड़ दीजिए, ठीक है। तो यहां लिखिए दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में कोण क्या करने पर, बी सी डी जोड़ने पर। तो लिख दीजिए कोण बी सी डी जोड़ने पर, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ दोनों पक्षों में कोण बी सी डी जोड़ने पर। तो चलिए आप दोनों पक्षों में कोण बी सी डी यहाँ पे जोड़ देते हैं। तो जब कोण इधर क्या है, पहले से कोण है बी सी डी, फिर जोड़ दीजिए कोण बी सी डी, क्योंकि दोनों पक्षों में जोड़ रहे हो। और दाहिने तरफ यही जोड़िए, दाहिने तरफ क्या है, कोण ए बी सी प्लस कोण ए डी सी प्लस, अब जोड़ोगे क्या दोस्तों, कोण बी सी डी। तो लिखिए यहाँ पे बी सी डी, दोनों तरफ जोड़ दिए। अब देखिए यहाँ पे कोण बन रहा है कोण बी सी डी प्लस कोण बी सी डी, तो दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 2 कोण बी सी डी। अब आगे ध्यान दीजिए, यहाँ बन रहा है कोण A B C, A B C, फिर A D C, A D C plus कोण बी सी डी, फिर बना बी सी डी। तो आपको ये पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, 180 अंश। तो इन तीनों कोणों का योग हम करेंगे तो कितना आ जाएगा, 180 अंश, क्योंकि यहाँ पे तीनों कोण बन रहा है, ठीक है। ए बन रहा है, यहाँ देखिए बी बन रहा है, डी बन रहा है, सी बन रहा है, बी बन रहा है, बी कोण, सी कोण और डी कोण, और तो तीनों कोणों का योग कितना हो जा रहा है, 180 अंश। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया। हमें प्रूव करना है 90 डिग्री। तो देखिए यहाँ से अगर हम बी सी डी निकालेंगे, कोण बी सी डी निकालेंगे तो दो का पंचांतर करेंगे, और जब दो का पंचांतर करेंगे तो आएगा कहाँ, बट्टे में। और दो से क्या हो जाएगा, 180 अंश कट जाएगा। तो दो से 180 अंश कटेगा तो कितना आ जाएगा दोस्तों, 90 अंश, ठीक है। दो से काटे दोनों अट्ठारह, बगल में जीरो जीरो लिख दीजिए। तो कोण बी सी डी बराबर हमें प्रूव करना था 90 अंश, क्योंकि वह समकोण प्रूव करना था। आप समकोण आपका यहाँ पे प्रूव्ड हो गया। तो आप लिखना चाहो अतः लिख दो कि कोण बी सी डी एक समकोण त्रिभुज है, या तो आप यहीं पे लिख दो क्या, प्रूव्ड, ठीक है। यही प्रूव्ड करना था और ये आपका प्रूव्ड हो गया। आई होप कि आपको दोस्तों बहुत अच्छे समझ में आया होगा, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 15।
अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15, तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में क्या बोला है। तो आप लोग भी दोस्तों मेरे साथ साथ बने रहिए, मैं क्वेश्चन नंबर 15 को पढ़ता हूं। इसमें बोला है ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है जिसमें कोण ए 90 अंश है और ए बी बराबर ए सी है। कोण बी और कोण सी ज्ञात कीजिए। इसमें कोण बी और कोण सी का मान ज्ञात करना है। और ये भी बता दिया है कि जो ए बी सी है वह क्या है दोस्तों, एक समकोण त्रिभुज है। ठीक है, तो करते क्या है, पहले हम एक समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। तो समकोण त्रिभुज किस कुछ इस प्रकार से बनता है दोस्तों। यहाँ पे मैंने क्या किया, बना दिया। ठीक है, अब क्या करना है, ध्यान दीजिए, ये आपका एक समकोण त्रिभुज हो गया। अब क्या करिए, देखिए ये आपको करना ये है कि इसकी भुजाओं को मान देना है। आपको करना है यहाँ पे ए समकोण है तो समकोण यहीं पे बनेगा, तो इसको कर दीजिए आप क्या ए, इसको कर दीजिए आप बी और इसको कर दीजिए क्या सी। ठीक है, अब ये बोला है कि दो भुजाएं इसकी बराबर है, कौन सी, ए बी वाली जो भुजा है वो ए सी के क्या है, बराबर है। ठीक है, ए बी वाली जो भुजा है वह किसके बराबर है, ए सी के बराबर है। अब जो दिया है पहले हम उसको लिख लेंगे। जब इस तरीके के क्वेश्चन आपको कहीं भी आए तो पहला काम यही किया करिए कि जो दिया रहे उसको लिख लिया करिए। ठीक है, तो चलिए अब इसमें यह दिया है कि जो ए बी भुजा है वह ए सी के बराबर है, तो यहाँ पे लिख दीजिए दिया है, क्या है, दिया है। दिया यह है कि ए बी भुजा जो है, यहाँ लिखता हूं मैं, ए बी भुजा वो क्या है, ए सी के बराबर है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ए बी जो भुजा है वह ए सी के बराबर है और कोण जो ए है वह समकोण है, तो यानी हम कोण ए बराबर कितना लिख सकते हैं दोस्तों, 90 डिग्री। ठीक है, कोण ए बराबर हम क्या लिख देंगे यहाँ पे, 90 डिग्री। और आपको अब ज्ञात क्या करना है, कोण बी और कोण सी का मान। तो कैसे ज्ञात होगा, ध्यान दीजिए। आपको ये पता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश होता है। ए का मान आपका 90 अंश दे दिया गया, तो बचा ये 45 और 45। ठीक है, तो अब ये तो जाहिर सी बात होगा, हम ऐसे देख के ही बता देंगे, लेकिन ये हमें क्या करना है, हल करके आंसर लाना है। ठीक है, तो जब आंसर लाना है तो कैसे आएगा, अब तो ये बात डिपेंड करता ना, तो उसको हल करके ही लाना पड़ेगा। तो चलिए हल करके ही लाते हैं। अब ज्ञात आपको ये करना है कोण बी, तो यहाँ लिख दीजिए कोण बी का मान ज्ञात करना है, क्वेश्चन मार्क करिए। और ज्ञात करना है कोण सी, तो कोण सी का मान ज्ञात करना है, यहाँ पे करना है क्वेश्चन मार्क। क्लियर हो गया। चलिए अब आगे क्या करना है, आगे ये करना है कि त्रिभुज आपका क्या है, ए बी सी या बी ए सी। ठीक है, तो इसी त्रिभुज को आप लेके चलिए, तो ले लीजिए यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी में। चलिए अब ए बी सी को जब हम लेके चलेंगे तो इसमें आपका देखिए ए बी जो भुजा है वो क्या है, ए सी के बराबर है। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए ए बी भुजा है ए सी के बराबर है। जब हम त्रिभुज को लेके चलेंगे तो ये सब लिखना जरूरी पड़ेगा आपको, ठीक है। और ध्यान दीजिए, और जब ये ए बी भुजा बी सी के बराबर है तो देखिए जब इसका सम्मुख भुजा बराबर है तो सम्मुख कोण भी क्या होगा, बराबर होगा, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे कोण जो बी है वह क्या होगा, कोण सी के बराबर होगा। अब कैसे बराबर होगा, मैं बार बार बता रहा हूं दोस्तों, जब कोण बराबर होते हैं तो सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, या सम्मुख भुजाएं बराबर हो तो उसके सम्मुख कोण भी क्या होते हैं, बराबर हो। दोनों कॉम्बिनेशन में आप कुछ भी कर सकते हैं। अब ऐसा काम करिए, हमें बी और सी का मान ज्ञात भी करना है, तो ऐसा काम करते हैं इसको समीकरण हम कर देते हैं क्या, फर्स्ट, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, अब मैंने इसको जब समीकरण फर्स्ट कर दिया तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इन तीनों कोणों का योग निकालते हैं, ठीक है। पहले इन तीनों कोणों का हम क्या निकालते हैं, योग। तो ऐसा काम करें, पुनः लिखिए क्या, पुनः कौन सा त्रिभुज में, ए बी सी में। तो लिखिए त्रिभुज ए बी सी में, तो ए बी सी में इनका योग निकालेंगे तो क्या लिखेंगे, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, ठीक है, बराबर कितना होगा, 180 अंश। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए 180 अंश, क्लियर। अब कोण ए का मान आपको दिया गया 90 डिग्री, तो यहाँ पे आप लिख दीजिए कितना, 90 डिग्री प्लस अब कोण बी, तो कोण बी बराबर आपने देखे यहाँ पे निकाला है कोण क्या, सी, तो यहाँ पे कोण बी की जगह आप क्या लिख देंगे, कोण सी, ठीक है, और प्लस कोण सी बराबर 180 अंश कर दीजिए यहाँ पे। अब देखिए 90 अंश को क्या करिए, पंचांतर कर दीजिए, कोण सी कोण सी को आप क्या करिए, जोड़ लीजिए। तो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 2 कोण सी, क्योंकि कोण सी कोण सी मिलकर 2 कोण सी हो जाएगा, और ये 90 अंश को पंचांतर करेंगे तो यहाँ से 180 अंश, और ये पंचांतर अगर इधर प्लस में है तो इधर आएगा किसमें हो जाएगा, माइनस में, ठीक है। तो यहाँ पे कर देना 180 अंश माइनस 90 अंश। अब कोण सी बराबर जब निकालेंगे तो क्या करेंगे, 2 को भी पंचांतर करेंगे। जब 2 को पंचांतर करेंगे तो यहाँ 180 में से 90 क्या हो जाएगा, घट जाएगा, तो बचेगा सिर्फ क्या, 90 अंश। यहाँ पे क्या बचेगा दोस्तों, 90 अंश। और हमने किया है 2 को पंचांतर, तो 2 कहाँ आ जाएगा, बटे में, 2 से 90 क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो कोण सी बराबर निकलेगा, 2 से 90 काटेंगे तो 45 दूना कितना हो जाएगा, 90, ठीक है। तो ये निकल गया कोण सी का मान, ठीक है, ये किसका निकल गया, कोण सी का मान। अब आपसे पूछा था क्या, कोण बी का भी मान पूछा था, तो बी का मान निकालने के लिए समीकरण फर्स्ट से इसको हल कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ लिखिए समीकरण फर्स्ट से, यहाँ लिखिए समीकरण फर्स्ट से। तो समीकरण फर्स्ट से जब हल करेंगे तो हम यहाँ क्या करेंगे, इसका मान उसमें रख देंगे। तो कोण हमें क्या निकालना है, बी, तो कोण बी बराबर मिल जाएगा हमें क्या, सी का मान 45 अंश है तो यहाँ लिख दीजिए 45 अंश। यहाँ हमें कोण बी का भी मान मिल गया, दोनों कोणों का मान निकल गया, बी का भी और सी का भी, तो दोनों यही आंसर कर दीजिए। कोण बी बराबर कोण सी बराबर कितना आया दोस्तों, 45 अंश, दोनों का मान आ गया आपका 45 अंश, तो दोनों का आंसर सेम हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे कर दीजिए क्या आप दोस्तों आंसर। ठीक है, आंसर निकालने के लिए बोला था, मैं आपका आंसर यहाँ पे निकाल दिया। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब चलता हूं मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 16। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16, तो बने रहिए दोस्तों मेरे साथ, मैं क्वेश्चन नंबर 16 को अब पढ़ रहा हूं। ठीक है, देखता हूं इसमें क्या बोला है, उसका जैसा बोला रहेगा वैसा मैं इसको हल कराता हूं। ठीक है, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16 में बोला क्या है। इसमें बोला है दर्शाइए कि किसी समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 अंश होता है। क्या करना है दोस्तों, ये आपको दर्शाना है कि समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, 60 अंश का होता है, ये आपको दर्शाना है। अब कैसे दर्शाएंगे, तो पहले करिए क्या, एक समबाहु त्रिभुज की आकृति बना लीजिए। तो चलिए समबाहु त्रिभुज किसे कहते हैं दोस्तों, आपको पता ही होगा, ऐसा त्रिभुज जिसकी तीनों भुजाएं क्या हो, आपस में बराबर हो, समबाहु यानी इसकी समान भुजाएं हो। ठीक है, बाहु मतलब भुजा, इनकी तीनों भुजाएं क्या हो, आपस में समान हो, तो वो आपका हो जाएगा समबाहु त्रिभुज। ठीक है, अब यहां पर कर दीजिए ए, ये कर दीजिए बी, ये कर दीजिए क्या सी, ए बी सी हो गया दोस्तों। अब ध्यान दीजिए, ये आपका ए बी सी क्या है, समबाहु त्रिभुज है। जब ये समबाहु त्रिभुज है तो हम क्या लिख सकते हैं, इसकी तीनों भुजाओं को आपस में बराबर लिख सकते हैं। तो हम लिखेंगे यहाँ पे क्या दोस्तों, ए बी बराबर बी सी, यहाँ लिखिए ए बी बराबर बी सी और बी सी बराबर ए सी, यानी तीनों भुजाओं को यहाँ पे आप कर दीजिए क्या, बराबर। ठीक है, यहाँ पे तीनों भुजाएं क्या हो गई, बराबर। तो जब बराबर हो गई तो हम क्या करते हैं दोस्तों, जब दो भुजाएं आपस में बराबर होती तो उसका दो कोण हमेशा क्या होता है, बराबर। सम्मुख भुजाएं बराबर हो तो उसका सम्मुख कोण हमेशा क्या होता है, बराबर होता है। तो ऐसा काम करते हैं, किसी दो भुजा को हम यहाँ पर लेके चलते हैं। जैसे हम लेते हैं यहाँ से ए बी और क्या लेते हैं ए सी, ये दोनों एक दूसरे के सम्मुख भुजा हैं, तो सम्मुख भुजा है तो इन्हीं को ले लेते हैं। तो यहां लिखिए, जब क्या ए बी बराबर ए बी बराबर क्या हो, ए सी। ठीक है, जब ए बी बराबर ए सी हो तो, तब आपको हम बताते हैं क्या करना है। जब ए बी बराबर ए सी हो तो, तो ध्यान दीजिए ये भुजाएं क्या हैं आपस में बराबर हैं। आपको पता है कि जब सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं तो उसका जो सम्मुख कोण होता है वह भी बराबर होता है। तो यानी हम लिख सकते हैं इसका जो कोण ए है वो कोण सी के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो आप यहाँ पे लिख दीजिए कोण जो यहाँ पे सी है वो कोण ए के हो जाएगा बराबर, या वो कोण ए सी के हो जाएगा बराबर। इसको कर दीजिए समीकरण आप क्या फर्स्ट, ठीक है। यहां से आपका निकल गया समीकरण फर्स्ट। अभी आपको निकालना है यहां से समीकरण सेकंड। अब समीकरण सेकंड निकालने के लिए क्या करोगे, फिर इसी को बराबर लो, ए बी, ए बी बराबर आपने क्या लिया था, ए सी, फिर लिखो जब ए बी बराबर ए सी हो तो, या तो ए बी बराबर बी सी हो तो, ठीक है। तो लिखिए जब ए बी बराबर बी सी हो तो, अभी आपने ए सी लिया था, अब यहां पे क्या कर, क्या कर दीजिए बी सी, तो ए बी बराबर बी सी करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, कोण इसमें भी बराबर निकलेगा, यहां पर निकलेगा नहीं निकलेगा, इसके लिए कोण सी और फिर कोण क्या हो जाएगा बी। तो ऐसा करिए अब यहां पे भी लिख दीजिए कोण सी जो निकलेगा वो इसके कोण बी के क्या होगा, बराबर होगा। ये आप कर दीजिए इसको समीकरण सेकंड। क्लियर हो गया दोस्तों, क्योंकि हमने आपको बार बार बताया है कि जब सम्मुख भुजाएं बराबर हों तो उसका सम्मुख कोण क्या होता है, बराबर होता है, या सम्मुख कोण बराबर हो तो उसकी सम्मुख भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब इसी हम समीकरणों को लेकर हल कर लेते हैं, समीकरण फर्स्ट व सेकंड से। तो यहां लिखिए समीकरण फर्स्ट व सेकंड से, ठीक है। तो समीकरण फर्स्ट व सेकंड से हल करेंगे तो समीकरण फर्स्ट आपका क्या है, कोण ए बराबर सी। तो पहले शुरू से लिखते हैं कोण ए से, तो कोण ए बराबर यहाँ पे क्या निकलेगा, कोण बी निकल जाएगा, तो कोण बी भी बराबर कर दीजिए और कोण क्या निकलेगा, सी भी बराबर निकलेगा। समझ में आ रहा ना। अब इसको कर दीजिए आप समीकरण क्या, थर्ड। कैसे निकला समझ में आया, देखिए कोण ए के बराबर सी है और कोण सी के बराबर बी है, यानी आपस में ये तीनों कोण बराबर ही हैं, तो हम कोण ए, कोण बी और कोण सी कर देंगे, ठीक है। और इसको समीकरण हम कर देंगे क्या, थर्ड। हमें क्या करना है, इन तीनों कोणों को प्रूव्ड करना है कि इन तीनों कोणों का मान कितना होता है, 60 अंश, क्योंकि समबाहु त्रिभुज है तो समबाहु त्रिभुज में जो तीनों कोण आएंगे वो बराबर होने चाहिए। तो तीनों कोणों का एक, एक सौ अस्सी अंश होता है, तीन से भाग करेंगे साठ साठ निकलेगा, यानी जो इनका मान आना चाहिए, कोण आना चाहिए, वो कितना आना चाहिए, 60 अंश आना चाहिए। तो अब ले लीजिए त्रिभुज को ए बी सी को, तो यहाँ लिखिए त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है। अब इन त्रिभुजों को हम जब लेंगे तो क्या लिखेंगे, कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी बराबर इन तीनों कोणों का योग होता है 180 अंश, ठीक है। अब तीनों कोणों का एक, एक योग 180 अंश होता है। अब ऐसा काम करिए, ये देखिए तीनों कोण जो हैं ये आपस में सभी के बराबर होते हैं, ठीक है। तो ऐसा काम करते हैं, कोण ए को आप यहाँ पे ऐसे ही रहने दो, ठीक है। अब ध्यान दो, कोण बी है तो कोण बी किसके बराबर है, कोण ए के, तो कोण ए के रूप में चेंज कर दीजिए। कोण सी भी किसके बराबर है, कोण ए के, तो कोण ए में इसको चेंज कर दीजिए और बराबर कितना, 180 अंश। अब देखिए कोण ए, कोण ए, कोण ए, तो जुड़ के कितना हो जाएगा, त्रिकोण ए, ठीक है।
बराबर में 180 अंश। हमें निकालना है कोण ए का मान, तो 3 से 180 क्या हो जाएगा, कट जाएगा, तो कोण ए बराबर जो निकलेगा वो निकलेगा तीन छक अट्ठारह, यानी 60 अंश निकलेगा, ठीक है। तो कोण ए का मान आपको मिल गया कितना, 60 अंश। इसी प्रकार से बी और सी को भी निकालना है, तो बी का देखिए ये तीनों आपस में बराबर हैं, जब बराबर हैं या तो समीकरण फर्स्ट से ही निकाल लो, जब फर्स्ट से निकालोगे तो क्या हो जाएगा, कोण सी का भी मान निकल जाएगा। तो यहाँ लिखो समीकरण फर्स्ट से, ठीक है। तो समीकरण जब फर्स्ट से निकालोगे तो कोण सी बराबर कोण ए, तो कोण सी बराबर कोण ए है, तो ए का मान निकला है 60 अंश, यानी यहाँ पे कोण सी का भी मान निकल गया आपका, ठीक है। अब बचा क्या, कोण ए निकल गया, कोण सी बचा, कोण बी, तो समीकरण सेकंड से कर दीजिए, ठीक है, समीकरण सेकंड से। तो सेकंड क्या है दोस्तों, कोण सी बराबर कोण बी, तो कोण सी का मान दिया 60 अंश, तो कोण बी मिल जाएगा यहाँ से आपको। तो लिखिए यहाँ कोण बी बराबर, यहाँ सी का मान कितना रखोगे 60 अंश, तो कोण बी का भी मान निकल गया कितना, 60 अंश। तीनों कोणों का मान यहाँ पर निकल गया 60 अंश। ये आपको प्रूव्ड करना था और ये आपका प्रूव्ड हो गया। तो आप यहाँ पर लिख दीजिए कोण ए बराबर कोण बी बराबर कोण सी बराबर, तीनों का मान निकला है 60 अंश, तो 60 अंश लिख दीजिए और सामने लिख दीजिए क्या इसके, प्रूव्ड या इति सिद्धम, ठीक है। आपका जो विचार करे वो लिख दीजिए या लिख दीजिए सिद्ध हुआ, सो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, क्या लिखना है यहाँ पे। तो दोस्तों ये आपका रहा क्वेश्चन नंबर 16। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 17। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ, मैं क्वेश्चन नंबर 17 को पढ़ रहा हूं, आप लोग भी अपने बुक पर ध्यान दो मेरे साथ साथ। देखिए क्वेश्चन नंबर 17 में क्या बोला है, तो इसमें आपसे बोला है दो समकोण त्रिभुजों में एक त्रिभुज की एक भुजा और एक न्यून कोण दूसरे त्रिभुज की संगत भुजा और कोण के बराबर है, सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज सर्वांगसम है। आपको क्या करना है दोस्तों, कोण को सिद्ध करना है एक दूसरे के क्या है, सर्वांगसम है। तो आपको क्या करना है, यहां से दो समकोण त्रिभुज बनाना है। तो चलिए हम पहले क्या करते हैं दोस्तों, दो समकोण त्रिभुज यहां पर बना लेते हैं, ठीक है। और ये दोनों त्रिभुजों को आपको प्रूव्ड करना है कि एक दूसरे के क्या है, ये सर्वांगसम है। तो चलिए पहले ये दो समकोण त्रिभुज तैयार कर लेते हैं, उसके बाद हम प्रूव्ड करके आपको दिखाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये आपके रहे दो समकोण त्रिभुज। अब करिए क्या, इनकी भुजाओं का नाम दे दीजिए, ठीक है। तो इसको कर दीजिए ए, इसको कर दीजिए बी, इसको कर दीजिए क्या सी, और इसको कर दीजिए पी, इसको कर दीजिए क्यू, इसको कर दीजिए क्या आर, ठीक है।
अब चलते हैं, अब ये दोनों क्या है, समकोण त्रिभुज है। क्या इसका ऐसे त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज हैं। तो पहले जो जो दिया है उसको हम लिख लेते हैं। दिया क्या है, देखिए अगर हम त्रिभुज ए बी सी लें तो यहाँ पे जो कोण बी है वह 90 डिग्री निकलेगा। अगर कोण पी क्यू आर लें तो यहाँ जो क्यू है वो क्या निकलेगा, 90 डिग्री निकलेगा कोण क्यू का मान, क्योंकि ये दोनों क्या हैं, समकोण है। ठीक है, तो ऐसा काम करते हैं, यहाँ लिखते हैं त्रिभुज क्या, ए बी सी। तो लिखिए त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज पी क्यू आर में। ठीक है, तो लिखिए त्रिभुज पी क्यू आर में। अब जब लेंगे तो कोण बी जो है 90 डिग्री का है और कोण क्यू भी क्या है, 90 डिग्री का है। दोनों को कर दीजिए 90 अंश के क्या बराबर। ठीक है, कोण बी बराबर कोण क्यू बराबर 90 अंश, दोनों का मान 90 अंश के बराबर होगा। अब जब कोण बराबर है तो भुजा भी तो बराबर होगी, तो यानी जो इसकी जो आधार है बी सी और इसका जो आधार है क्यू आर, ये दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ठीक है, और यहाँ पे देखिए इसको हम बराबर भी कर दे रहे हैं। ठीक है, तो लिखिए यहाँ से बी सी बराबर क्यू आर। ठीक है, तो यहाँ लिखिए बी सी बराबर क्यू आर, इन दोनों भुजाओं को मैंने कर दिया क्या, बराबर। जब बराबर हो गया तो कोण भी क्या होगा, बराबर ही होगा, तो कोण को भी कर दीजिए यहाँ से बराबर, यानी ए सी बी। तो कोण ए सी बी बराबर कोण पी, क्या लिखेंगे, पी आर क्यू। तो ऐसा लिख दीजिए कोण पी आर क्यू। ठीक है, इन दोनों त्रिभुजों के कोणों को हमने कर दिया है क्या, बराबर। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए अब हम यहां से क्या हमें सिद्ध क्या करना है उसको भी देख लेते हैं। तो चलिए यहां पे लिखता हूं क्या सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है देख लेते हैं। सिद्ध ये करना है आपको कि जो दोनों त्रिभुज हैं एक दूसरे के क्या हैं, सर्वांगसम है। तो चलिए उसको भी लिख देते हैं। तो यहाँ ध्यान दीजिए, त्रिभुज क्या है, ए बी सी ना, तो लिखिए त्रिभुज जो है ए बी सी वो क्या होगा, सर्वांगसम होगा किसके, त्रिभुज, किस त्रिभुज के, पी क्यू आर के। तो यहाँ लिखिए त्रिभुज पी क्यू आर के। ये आपको प्रूव्ड करना है। ठीक है, तो इसको नजर के सामने बनाए रखिए क्योंकि यही हमें प्रूव्ड करना है। अब जिस त्रिभुज को आपको प्रूव्ड करना है उसी त्रिभुज को लेकर चलना होता है। आपको बता दें कि जिस त्रिभुज को आपको प्रूव्ड करना है उसी त्रिभुज को आप यहाँ पे लेके चलिए। तो त्रिभुज क्या है, ए बी सी। तो लिखिए यहाँ त्रिभुज ए बी सी तथा अगला त्रिभुज क्या है, पी क्यू आर। ठीक है, यहाँ लिखिए में। ठीक है, त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज पी क्यू आर में। तो जब यहाँ ध्यान दीजिए, अब इन दोनों कोण जो हैं 90 90 डिग्री के हैं, तो इसके कोण जो निकलेंगे सभी बराबर निकलेंगे। यानी हम लिख सकते हैं जो कोण ए बी सी होगा वो क्या होगा, कोण पी क्यू आर के क्या होगा, बराबर होगा। हमने ए बी सी और पी क्यू आर को बराबर कर दिया क्योंकि दोनों समकोण त्रिभुज हैं।
ठीक है। और आपका पहले से ही दिया गया है, क्या दिया गया है, जो कोण ए सी बी है, यहाँ निकाला मैंने ना, तो लिख दीजिए कोण जो ए सी बी है वो किसके बराबर है दोस्तों, कोण पी आर क्यू के बराबर है। ये आपका पहले यहाँ मैंने निकाल दिया, ठीक है। अब क्या करना है, जब ये बराबर है तो मैंने भुजा भी बराबर निकाला है, क्या, बी सी बराबर क्यू आर, ठीक है। तो जब ये बराबर है, जिसके कोण बराबर होते हैं, भुजा बराबर होते हैं, भुजा भी बराबर कर दीजिए, भुजा क्या, बी सी बराबर क्यू आर। अब आपको हम बता दें, देखिए पहले आपके दो कोण बराबर हो रहे हैं, भुजा भी बराबर हो रही है, तो आप लिखना चाहो तो क्या लिख सकते हो दोस्तों, क्या कंसेप्ट बन रहा है, कोण भुजा कोण, ऐसे कर सकते हो नहीं कर सकते हो। तो आप यहां पे लिख दीजिए क्या, त्रिभुज ए बी सी जो है वह क्या है, सर्वांगसम है किस त्रिभुज के, त्रिभुज पी क्यू आर के। अब कैसे है, तो यहां पे आप कोष्टक में लिख दीजिए एंगल साइड एंगल रूल से, ठीक है। एंगल साइड एंगल सर्वांग समता से ये क्या हो जाएगा, सर्वांग समता से ये आपका हो जाएगा एक दूसरे के क्या, सर्वांगसम, ठीक है। तो अब सामने आप इसके लिख दीजिए क्या, ये प्रूव्ड हुआ, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया। तो मैंने सामने लिख दिया क्या, प्रूव्ड। समझ आया दोस्तों। तो चलिए अब चलता हूं मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 18। तो दोस्तों अब देखिए क्वेश्चन नंबर 18। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 को पढ़ते हैं, देखते हैं इसमें क्या बोला है। तो बने रहिए मेरे साथ दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 18 पर ध्यान दीजिए। इसमें बोला है चित्र में ए त्रिभुज ए बी सी की दो भुजाएं ए बी और बी सी तथा मध्यिका ए डी क्रमशः त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं P Q comma Q R तथा मध्यिका पी एम के बराबर है। सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज पी क्यू आर सर्वांगसम है। आपको क्या सिद्ध करना दोस्तों, ये दोनों जो त्रिभुज हैं ये क्या है, एक दूसरे के सर्वांगसम हैं। तो पहला काम आपका यही होगा कि आप आकृति को बना लें, ठीक है। तो चलिए पहले मैं आकृति को बना लेता हूं, उसके बाद समझाता हूं कैसे आपको क्या करना है, कैसे क्या नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। तो दो यहाँ पे आकृति दी गई है, ठीक है। तो पहले दोनों आकृति को हम यहाँ से बना लेते हैं, कुछ इस प्रकार से दी गई है। बनाने के बाद हम आपको अब हल कराते हैं। ये हो गया, और फिर दूसरा आकृति भी दिया गया तो दूसरा भी बना लीजिए, ठीक है। तो कुछ, कुछ इस प्रकार से वो भी दिया गया है, तो यहाँ पे भी मैं बना लेता हूँ दूसरे आकृति को, ठीक है। चलिए ये आपके दो आकृति हैं। अब क्या करना है, इसमें एक मध्यिका खींची गई इसमें भी, और इसमें भी मध्यिका खींची गई है, तो मध्यिका दोनों में आप खींच दीजिए, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, ये भुजा इसके बराबर है, ये भुजा इसके बराबर है और ये जो तीसरी भुजा है इसके बराबर है। क्लियर हो गया ना, समझ में आ रहा ना। अब करना क्या है, इसके बिंदुओं को मान देना है, ठीक है। तो ये आपका है ए, ये आपका है बी, ये है सी और मध्यिका क्या है आपका डी, और ये जो है आपका पी, ये है आपका क्यू और ये है आर, इसकी मध्यिका जो है वो है एम, ठीक है। कुछ इस प्रकार से आपकी आकृति दी गई है। अब चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ, कैसे इसको हल करना है। तो आपके दो त्रिभुज दिए गए, तो पहले दोनों त्रिभुजों को आप क्या करिए, लेके चलिए। दो त्रिभुजों में क्या क्या दिया है उसको लिख दीजिए। आप ध्यान दीजिए, अगर हम ले लें त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज पी क्यू आर, यही दो त्रिभुज है ना, तो इनकी दो मध्यिकाएं हैं। जो पहले के देखिए, इस ये जो ए बी भुजा है त्रिभुज ए बी सी में, वो पी क्यू के बराबर है। तो ऐसा हम करते हैं, पहले लिखते हैं, आपको समझ में आ जाएगा अपने आप क्या करना है कैसे करना है, अभी हम आपको बताते हैं। तो लिखिए दिया है, दिया क्या है, त्रिभुज ए बी सी तथा अगला त्रिभुज क्या है, पी क्यू आर में, ठीक है। तो जब इन दोनों त्रिभुजों को आप लेके चलोगे तो ध्यान दीजिए, इन दोनों त्रिभुजों में जो ए बी भुजा है वह क्या है, पी क्यू के बराबर है, ठीक है। देखिए ए बी जो भुजा है, देखिए ये जो भुजा ए बी है वह क्या है, पी क्यू के बराबर है। तो यहाँ ए बी बराबर क्या लिख दोगे आप, पी क्यू। क्लियर हो गया। अब दूसरी जो भुजा दिख रही है आपको, बी सी जो दिख रही है वह किसके बराबर है, क्यू आर के बराबर है। तो यहाँ पे लिख दीजिए बी सी भुजा जो है वह क्या है, क्यू आर के बराबर है, ठीक है। अब देखिए दोनों की मध्यिका भी एक दूसरे के आपस में क्या दिख रही है, बराबर दिख रही है। तो दोनों मध्यिकाओं को आपस में क्या कर दो, बराबर कर दो। यानी आप लिख दो पहले की मध्यिका ए डी है और दूसरे की क्या है, पी एम है। तो इसको भी आप क्या कर दो, बराबर कर दो, ठीक है। अब जो सिद्ध करना है उसको भी लिख लो। तो चलिए यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिद्ध करना है। अब सिद्ध क्या करना है देख लेते हैं उसको। सिद्ध करना है, सिद्ध आपको यह करना है कि त्रिभुज ए बी सी जो है, त्रिभुज ए बी सी जो है वह क्या है, सर्वांगसम है त्रिभुज किसके, पी क्यू आर के। तो लिख दीजिए यहाँ पे त्रिभुज पी क्यू आर। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए अब इसको हम क्या करते हैं, हल करते हैं एकदम आसान से तरीके में। देखते हैं ये एक दूसरे के सर्वांगसम कैसे नहीं आते, ठीक है। तो हम प्रूव करते हैं। पहले आप देखिए, अगर आपका दिया गया पहले से, अगर देखा जाए तो बीसी जो भुजा है, ये भुजा जो है और ये क्यू आर आपस में क्या है, बराबर है, ठीक है। तो इसी को लेकर हल करते हैं। यहाँ लिखिए बी सी बराबर क्यू आर, ठीक है।
अगर हम दोनों में क्या करें, दो से भाग दे दे तो चलिए दो से भाग देते हैं तो बी सी बाई टू हो जाएगा, यहाँ पे बी सी बाई कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, आपका दिया था बी सी बराबर क्यू आर, तो मैंने लिखा बी सी बराबर क्यू आर। ठीक है, अब दोनों में क्या किया मैंने, दो से ऐसा काम किया, भाग कर दिया, क्योंकि इसके बीच क्या खींची गई, मध्यिका खींची गई, इसलिए मैंने दो को आधा आधा डिवाइड में, आधे में डिवाइड कर दिया। जब मैंने डिवाइड किया तो दो का बी सी का मैं आधा करूंगा, बी सी का आधा करूंगा तो ये मध्यिका है, तो यानी क्या बचेगा, बी डी बचेगा। तो यहाँ लिख सकते हैं हम क्या, बी डी, और जब क्यू आर का आधा करूंगा तो बचेगा क्या, क्यू एम। क्लियर हो गया, इतना समझ में आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम त्रिभुज फिर से लेंगे, किसको, ए बी सी था त्रिभुज, यहाँ लिखिए पी क्यू आर में, तो इसी त्रिभुज को फिर से हम लेके चलते हैं। लिखिए यहाँ पे पुनः क्या, त्रिभुज ए बी, अब बचा क्या ए बी डी को, यहाँ लिखिए डी तथा, अब डी को लेके चलेंगे ना, क्योंकि मैंने पूरा त्रिभुज तो ले लिया है, ए बी डी और फिर पी क्यू एम को, तो लिखिए त्रिभुज पी क्यू एम से या यही लिखे से या में। ठीक है, तो चलिए अब इसको हम लेके चलेंगे, तो इसमें भुजाएं क्या हैं, बराबर हैं। बराबर क्या है, देखिए जो ए बी भुजा है वह पी क्यू के क्या है, बराबर है। तो यहाँ लिखेंगे ए बी जो भुजा है वह क्या होगा, पी क्यू के बराबर होगा। अब जो बी डी भुजा है, यही ना, या तो ए दूसरा भुजा ले लीजिए, ए डी जो भुजा है वह किसके बराबर है, पी एम के है। तो आप यहाँ पर लिख दीजिए ए डी भुजा जो है वह क्या है, पी एम के बराबर है, यही ना। आगे देखिए, अब जो अगली भुजा है बी डी भुजा जो है, देखिए बी डी जो भुजा है वो किसके बराबर है, क्यू एम के। तो यहाँ लिखिए बी डी जो भुजा है वो क्या होगा, क्यू एम के बराबर है। क्लियर हो गया दोस्तों, और ये आपका पहले से ज्ञात है। तो अब अब देखिए जब तीनों की, जब तीनों भुजाएं आपस में बराबर हैं तो हम यह लिख सकते हैं ना, तो हम लिख सकते हैं कि जो त्रिभुज क्या है ए बी डी है वो क्या है, सर्वांगसम होगा त्रिभुज पी क्यू एम के। तीनों भुजाएं जब बराबर हैं तो एक दूसरे के ये क्या हो जाएगा, सर्वांगसम हो जाएगा। अगर आप रूल जानना चाहो तो किस रूल से हो रहा है, क्योंकि तीनों की भुजाएं मिल रही हैं तो साइड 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 सर्वांग समता से ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एक दूसरे के हो जा रहे हैं सर्वांगसम। ठीक है, तो एक दूसरे के यहाँ पर निकल गया सर्वांगसम। अब देखिए जब ये एक दूसरे के सर्वांगसम हैं तो इसके कोण भी बराबर होंगे। कोण जैसे मेरा कोण इसका बी और कोण सी, ये तो बराबर ही होगा। तो छोड़िए कोण से हमें इसमें लेना देना क्या है, हमें तो प्रूव्ड करना है क्या, एक दूसरे के क्या होना चाहिए, दूसरे कोण सर्वांगसम होना चाहिए। तो चलिए इसका मैंने अभी एक पार्ट हल किया तो आ गया सर्वांगसम। अभी हम आगे भी हल करते हैं। अब लेंगे कौन सा, ए बी सी और फिर क्या पी क्यू आर। अब पूरे त्रिभुज को आप ले लीजिए। ठीक है, तो लिखिए यहाँ पे अब त्रिभुज ए बी सी तथा त्रिभुज पी क्यू आर में, ठीक है। चलिए अब इन दोनों को हम लेकर यहाँ से हल करते हैं। जब इन दोनों त्रिभुजों को आप लेके हल करोगे तो ए बी सी तथा पी क्यू आर में, तो आपको बता दें अभी आपने निकाला क्या था, जो ए बी भुजा है वो पी क्यू के बराबर है, यही ना, और जो बी सी भुजा है, चित्र आपको दिखाई पड़ रहा होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों, आपने चित्र बना ही लिया होगा। तो बी सी जो भुजा है वो किसके बराबर है, क्यू आर के बराबर है, ठीक है। और जो यहाँ पे देखिए कोण भी जो इसका है बी, वो कोण क्यू के ये भी इसमें भी समान है क्योंकि समद्बाहु त्रिभुज है, तो यहाँ मैंने बराबर कर दिया। अब देखिए जब ये बराबर हैं, ए बी बराबर पी क्यू, बी सी बराबर क्यू आर, ठीक है, ए बी बराबर पी क्यू, बी सी बराबर क्यू आर, और आप ये भी ध्यान दीजिए ए सी बराबर पी आर, वो भी तो बराबर हो जाएगा। तो यानी कहने मतलब जब इसके एक भुजाएं, देखिए इसकी दो भुजाएं ए बी बराबर पी क्यू निकल रही है और बी सी बराबर क्या निकल रही है यहाँ पे क्यू आर, तो आप कोण भी बराबर कर दीजिए, कोण जो बी होगा वो क्या होगा, कोण क्यू के बराबर होगा, ठीक है। अब देखिए दो भुजा और एक कोण क्या हो रहे हैं, बराबर हो रहे हैं, तो जब बराबर हो रहे हैं तो अतः हम लिख सकते हैं क्या, कोण जो ए, त्रिभुज जो ए बी सी है वो क्या होगा, सर्वांगसम हो जाएगा त्रिभुज पी क्यू आर के। वो किस रूल से, तो आपका हो रहा है पहले दो, देखिए साइड भुजा मिल रहा है, फिर कोण, फिर भुजा, ऐसे करिए। तो यहाँ लिखिए साइड एंगल साइड सर्वांग समता से, ये आपका जो हुआ प्रूव्ड हो गया, ठीक है, सर्वांग समता से ऐसे आप लिख दीजिए, ठीक है। यहाँ लिखिए सर्वांग समता से, साइड एंगल साइड सर्वांग समता से, ये आपका क्वेश्चन क्या हो गया दोस्तों, प्रूव्ड हो गया। तो यहाँ पे आप कर दीजिए इसको क्या, प्रूव्ड। समझ में आया दोस्तों? I hope कि आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा दोस्तों। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करने से आपको ये फायदा होगा कि जो भी वीडियो जब मैं जब भी अपलोड करूंगा वह सबसे पहले आप तक पहुंचेगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब करते क्या हैं, हम बचे हुए सवालों को नेक्स्ट पार्ट में लेकर आपसे मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।